अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम आपकी किताब से सबक नंबर सोलह, जिसका नाम है बुढ़िया का दिया, यही हम पढ़ने जा रहे हैं नज़म जो कि अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी है। तो सबसे पहले हम इसकी रीडिंग करते हैं, हस्ब मामूल हम इसको पढ़ते हैं, इसके बाद हम इन अशारात की तशरीह करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम इसको पढ़ते हैं, शुरू करते हैं बच्चों। झटपटे का झटपटे के वक्त घर से एक बुढ़िया एक मिट्टी का दिया, झटपटे के वक्त घर से एक मिट्टी का दिया, एक बुढ़िया ने सरे राह ला के रोशन कर दिया। झटपटे के वक्त घर से एक मिट्टी का दिया, एक बुढ़िया ने सरे राह ला के रोशन कर दिया। ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर न खाएं, ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर न खाएं, राह से आसान गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा। ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर न खाएं, राह से आसान गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा। ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और उस फानूस से, ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और उस फानूस से, रोशनी महलों के अंदर ही रहे जिनकी सदा। ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और उस फानूस से, रोशनी महलों के अंदर ही रहे जिनकी सदा। घर निकल कर एक ज़रा महल से बाहर देखे, घर निकल कर एक ज़रा महलों से बाहर देखे, है अंधेरा गुप दरो दीवार पे छाया हुआ। घर निकल कर एक ज़रा महलों से बाहर देखे, है अंधेरा गुप दरो दीवार पर छाया हुआ। सुर्ख रो आफाक में वो रहनुमा मीनार हैं, सुर्ख रो आफाक में वो रहनुमा मीनार हैं, रोशनी से जिनकी मलाहों के बेड़े पार हैं। सुर्ख रो आफाक में वो रहनुमा मीनार हैं, रोशनी से जिनकी मलाहों के बेड़े पार हैं। हाँ तो बच्चों, पहला शेर है इसका, झटपटे के वक्त से एक मिट्टी का दिया, यानी शाम का अंधेरा छाया हुआ था, शाम का अंधेरा छाया हुआ था। ठीक, यानी दिन की रोशनी जब ख़त्म हुई, आफताब जब गुरूब हुआ, तो आफताब के गुरूब होते ही सूरज के मगरिब में चले जाने के साथ ही अंधेरा धीरे धीरे बढ़ने लगता है और शाम का वक्त शुरू हो जाता है और शाम का अंधेरा धीरे धीरे बढ़ने लगता है। तो उसी शाम के वक्त, उसी शाम के अंधेरे के वक्त क्या हुआ, एक घर से एक बुढ़िया निकल आई, एक घर से एक बुढ़िया निकल आई और उसने क्या किया, उसने मिट्टी का दिया, मिट्टी का दिया, उसने इस मिट्टी के दिए को इस राह पे रख दिया, इस सड़क पे रख दिया, इस मिट्टी के दिए को सड़क पे रख दिया इस बुढ़िया ने, इस बुढ़िया ने मिट्टी के दिए को सड़क पे रख दिया, सड़क पे रख दिया। क्यों रख दिया? क्यों इसने मिट्टी के दिए को सड़क सड़क पे जला के छोड़ के रख दिया? इसका मकसद क्या था? शाम के वक्त जब ये बुढ़िया अपने घर से निकल आई, कोई जवान नहीं था, कोई ये बच्चा नहीं था, बल्कि एक बुढ़िया थी, बल्कि एक बुढ़िया थी और ये अपने घर से निकल आई और इसने अपने हाथ में ये मिट्टी का जला, मिट्टी का दिया जला हुआ था, ये जल रहा था, इसने ये रास्ते पे रखा, इसने ये रास्ते पे रखा। इसका मकसद क्या था? अगले शेर में बताया जाएगा। ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर न खाएं, ताकि मैं इसलिए इस रास्ते पे ये मिट्टी का दिया जला के रखूंगी ताकि राहगीर यानी इस रास्ते पे चलने वाले और परदेसी दूसरी जगहों से आने वाले लोग जो इस रास्ते से वाकिफ़ न थे, जो जिन्हें इस रास्ते की जानकारी कुछ नहीं थी, यानी उस रास्ते के बारे में कुछ नहीं जानते थे कि चाहे कहाँ पे हमें मोड़ना, मुड़ आगे जाके दाएं मुड़ना है या बाएं मुड़ना है, या कहाँ जाके सीधा चलना है, या कहीं पे कोई पत्थर बड़ा सा हमारे रास्ते में तो नहीं आएगा, या कोई घड़ा तो नहीं आएगा। इन्हीं परदेसियों के लिए, इन्हीं राहगीरों के लिए, शाम के वक्त चलने वालों के लिए इस बुढ़िया ने रास्ते में एक चिराग रोशन किया, एक दिया रोशन किया। इसने ये दिया इस जो हम कह सकते हैं रास्ते में रोशन किया, जलाया इस रास्ते में, ताकि इसलिए जलाया, इसलिए वहां पे रोशन किया ताकि जो राहगीर हैं, ताकि जो चलने वाले लोग हैं, जो मुसाफिर हैं, जो कहीं से आए हैं, वो आसानी से गुजर जाएं, वो इस दिए की रोशनी की मदद से आसानी से गुजर जाएं, आसानी से गुजर जाएं, ताकि वो रास्ता अपना देख सकें, ताकि वो रास्ता अपना देख सकें। जब इसने ये दिया रोशन किया, जब इसने ये रोशनी का इंतज़ाम किया और ये रास्ते पे चलने वाले लोग, इस अंधेरे रास्ते पे चलने वाले लोग ये देख सकें कि कहीं उनके लिए कोई मुश्किल तो इस रास्ते में नहीं है। आगे, ये दिया बेहतर है उन झाड़ू से और फानूस से। ये जो दिया है, ये जो दिया इसने जलाया, ये क्या है? ये बेहतर है उन झाड़ू से, उन जो हम कह सकते हैं उन कुमकुमों से, उन कंदेलों से, उन बिजली बिजली के लैंपों से ये बेहतर है, ये बेहतरीन है, ये अफजल है।
जिनकी रोशनी सिर्फ उन्हीं के महलों में है, जिनकी रोशनी सिर्फ उन्हीं के महलों में है, यानी जो लैंप, जो कंदेलें, जो जो है, जो हम कह सकते हैं कुमकुमे, सिर्फ उन्हीं के महलों में रोशन होती हैं, जो किसी का भला नहीं करती, जो किसी का अंधेरा दूर नहीं करती। तो ये दिया इन कुमकुमों से, ये दिया इन कंदेलों से, ये दिया इन बिजली के बल्बों से बेहतर और अफजल है, क्योंकि वो सिर्फ उन महलों तक ही रोशनी पहुंचाते हैं, वो इन महलों को ही रोशनी रोशन करते हैं, उसकी रोशनी अंधेरे रास्तों पे बिखर नहीं जाती, जबकि इस दिए की रोशनी अंधेरे रास्तों को रोशन कर देती है। बात समझ में आई? तो फिर घर निकल कर एक ज़रा महलों से बाहर देखे, अगर इन महलों से ये लोग बाहर निकलेंगे, अगर इन रास्तों से ये लोग बाहर, अगर इन महलों से, अगर इन कोठियों से ये लोग बाहर निकलेंगे, अगर ये इन कोठियों से, बड़ी बड़ी कोठियों से, बड़े बड़े महलों से बाहर आके देखेंगे तो उन्हें मालूम होगा, क्या मालूम होगा कि रास्ते, दरवाजे, दीवारें, रास्ते, हर जगह पे अंधेरा छाया हुआ है, हर जगह पे तारीकी छाई हुई है, हर जगह पे अंधेरा ही अंधेरा है, कहीं पे किसी रोशनी का इंतज़ाम नहीं है। ये जो रोशनी है ये सिर्फ हमारे महलों तक ही महदूद है, ये सिर्फ हमारी कोठियों तक ही महदूद है। ठीक, अगला शेर, सुर्खरो आफाक में वो रहनुमा मीनार, रोशनी से जिनकी मलाहों के बेड़े पार हैं। तो समंदरों में जो रास्ते दिखाने वाले मीनार हैं, वही मीनार कामयाब और कामरान हैं। यानी जो वहाँ पे बिजली के रोशनी के इंतज़ामात किए जाते हैं, बड़े बड़े मीनार लगाए जाते हैं, तो जिन रोशनी की मीनारों की वजह से ये जो समंदरों में किश्तियाँ और जहाज़ वगैरह हैं, ये अपनी मंजिलों को पहुँच पाती हैं, वही मीनार कामयाबी के मीनार हैं, वही लोगों को रास्ता दिखाते हैं। और जो ये महलों में जलते रहते हैं, ये मीनार या ये बिजली के बल्ब कामयाब नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ एक शख्स को, जो हम कह सकते हैं, एक ही शख्स को ये रास्ता दिखाते हैं, एक ही शख्स को ये रोशनी दिखाती हैं, एक ही शख्स के महल को ये रोशन कर देती हैं। बच्चों, असल में इस नज़म में जो है इसकी तशरीह हमने की, तो अब इस नज़म जो है, ये नज़म जो हमने अभी पढ़ी बुढ़िया का दिया, असल में इसमें बताया जा रहा है, हमें इसमें एक सबक दिया जा रहा है कि हमारे पास अगर कोई भी चीज़ है, हमारे पास अगर कोई भी हुनर है, हमारे पास अगर कोई भी वसीला है, तो हमें सिर्फ अपने लिए उसे काम में नहीं लाना चाहिए, बल्कि औरों के औरों के मुश्किलात को दूर करना है, औरों के काम आना है। जैसे इस बुढ़िया ने एक स्टेप उठा लिया, इसने कदम उठा लिया। हर कोई अपने अपने घर में बैठा हुआ है, बाहर अंधेरा छाया हुआ है, बाहर लोग मुश्किल लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और इस बुढ़िया ने ये आगे आई, इसने कदम उठाया, इसने क्या किया? लोगों की मुश्किलात को दूर करना चाहा, अंधेरे को दूर करना चाहा। अंधेरे को दूर करना चाहा, इसने कदम उठाया अपने समाज, अपनी सोसाइटी को बचाने के लिए। इसी तरह से हमें ये सबक दिया जा रहा है कि हमें भी अपने, हमें जो है कदम उठाना है, हमें आगे आना है, अपने समाज, अपनी सोसाइटी को मुश्किलात से बाहर निकालना है। हमें घर में नहीं बैठना है, हमें हाथ पे हाथ धरे रख के नहीं बैठना है, हमें कोई न कोई कदम उठाना है। आज हम जो देखते हैं, हमारा समाज, हमारी सोसाइटी मुख्तलिफ़ मुश्किलात में फंसी हुई है, मुश्किल मुश्किल मसाइब में हमारा समाज घिरा हुआ है। तो हमें अपनी तरफ से कोशिश करनी है, हमें अपनी तरफ से इकदामात करने इकदामात करने हैं ताकि ये मुश्किलात जो हैं इनका इजाला किया जाए, इनको दूर किया जाए, ताकि जो है इन इस समाज में रहने वाले लोग, इस जो हमारे पास जो रहने वाले लोग, इनकी मुश्किलात को दूर किया जाए, इन्हें किसी मुश्किल का सामना न करना पड़े। अगर हमारे पास बेशुमार दौलत है, अगर हमारे पास बेशुमार वसाइल हैं, अगर हमारे पास जो हम कह सकते हैं हुनर है, काबिलियत है, तो सिर्फ हमें वो अपने पास ही नहीं रखने हैं। जैसे इसने मिसाल दी है, ये दिया बेहतर है उन झाड़ू से और फानू से, रोशनी महलों के अंदर ही रही रहे जिनकी सदा। यानी जिन महलों के अंदर जो ये बड़े बड़े लैंप जले हुए हैं, बड़े बड़े कंदीलियाँ, बड़े बड़े जो हम कह कुमकुमे जले हुए हैं, रोशन है, उनकी रोशनी उन महलों तक ही महदूद है। हमें ये नहीं करना है, हमें अपनी सलाहियत को अपने तक ही महदूद नहीं करना है, हमें अपने हुनरों को हमारे अपने तक ही महदूद नहीं रखना है। हमें अपने जो हम कह सकते हैं, हमें अपने ज़री मशवरों से दूसरों को नवाजना है, हमें अपनी दौलत में से लोगों पे खर्च करना है ताकि लोगों के दुख दर्द दूर हो जाएं। ठीक, अगर हम ये कर सकें तो हमें बेहतरीन इंसान जो है, हम बेहतरीन इंसान कहलाने के हकदार हैं। अगर हम ये नहीं कर सके तो हम इंसान कहलाने के हकदार नहीं हैं। फिर इस दौलत का, फिर इन जो हम कह सकते हैं इस हुनर का, फिर इस काबिलियत का जो है किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचा। हमने ये सिर्फ अपने आप तक ही महदूद रखा, इसका किसी को भी कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा, क्योंकि हमें ये जिम्मेदारी सौंपी गई थी, हमें ये नियामत अल्लाह ताला की तरफ से अता की गई थी और इस नियामत को लोगों तक पहुंचाना था, इस नियामत को लोगों तक पहुंचाना था। और जो इसने यहाँ पे मिसाल दी, जो महलों में बड़े बड़े लंप जल रहे हैं उनसे ये दिया ही बेहतर है। छोटा मोटा एक दिया जो इस बुढ़िया ने कोशिश की कि अपने इस इस जो इसके घर से ये रास्ता गुजर रहा है इसको रोशन किया जाए। इसी तरह से चाहे हम कोई भी छोटा से छोटा काम ही क्यों ना करें, मगर हमें अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी है ताकि लोगों से लोगों को हम हम हमसे फ़ायदा पहुँच सके, ताकि लोगों के लिए हम फ़ायदा मंद काम कर सकें, लोगों के लिए हम फ़ायदा मंद बन सकें। हमें अपने जो हम कह सकते हैं, ये जो अपने महलों के अंदर, ये जो अपनी, जो हम कह सकते हैं अपने वसाइल या जो हम कह सकते हैं अपनी काबिलियत, अपने हुनर जो अपने तक ही महदूद किए हुए हैं, उन्हें बाहर आना है, उन्हें इस जो हम कह सकते हैं उन्हें इन सलाहियतों को बाहर लाना है, उन्हें इन वसाइल को बाहर लाना है, इन्हें इस काबिलियत को बाहर लाना है, इन्हें इन हुनरों को बाहर लाना है, ताकि वो लोगों के दुख दर्द देख सकें कि किस तरह से वो अपने हुनरों को, किस तरह से अपनी सलाहियतों को, किस तरह से अपनी काबिलियत को बरोए कार ला के लोगों के दुख दर्द दूर कर सकें। क्योंकि वही लोग कामयाब कामरान हैं जो लोग जो लोग दूसरों के काम आते हैं, जो अपनी सलाहियतों को दूसरों के लिए बरोए कार लाएंगे, जो अपने हुनर को दूसरों तक पहुंचाएंगे, जो अपने वसाइल को दूसरों के लिए, जो हम कह सकते हैं दूसरों के लिए भी अपने वसाइल को काम में लाएंगे, वही लोग कामयाब और कामरान है। वो लोग कामयाब और कामरान नहीं है जो अपने वसाइल, अपने हुनरों, अपनी सलाहियतों, अपनी अपनी काबिलियत को बस अपने तक महदूद कर सक करते हैं। वो लोग दुनिया में हम उनको कामयाब और कामरान नहीं कर कह सकते, बल्कि जो लोग इन वसाइल वगैरह को दूसरों के लिए काम में लाते हैं वो दुनिया में भी कामरान और कामयाब हो जाएंगे और आखिरत में भी कामरान और कामयाब हो जाएंगे और रहती दुनिया तक उनका नाम बड़ी एहतराम, बड़े एहतराम और बड़ी इज़्ज़त से लिया जाएगा। क्योंकि जिस तरह से इसने लास्ट वाले शेर में कहा है, सुरख रो आफाक हैं वो रहनुमा मीनार, रोशनी से जिनके मलाहों के बेड़े पार। यानी वो मीनार, वो जो रास्ता दिखाने वाले जो हम कह सकते हैं वो रोशनियाँ कामयाब और कामरान हैं, जिनकी वजह से समंदरों में रात के वक्त कश्तियाँ और जहाज़ जो चलते रहते हैं उन रोशनियों की तरफ देख के जो अपने रास्ते का तयन करते हैं, जो अपने रास्ते पे पहुँच, जो अपनी मंजिल पे पहुँच जाती हैं, यही मीनार, यही रोशनी के जो गुंबद हैं, यही कामरान कामयाब और कामरान है। इसी तरह से हमें इन्हीं मीनार की तरह बनना है, हमें इन्हीं गुंबदों की तरह बनना है, रोशन गुंबदों की, रोशन मीनारों की तरह बनना है, ताकि हम लोगों को रास्ता दिखाएं, ताकि हम लोगों को सही रास्ते पे दिखाएं, सही रास्ते पे ले आएं। क्योंकि आप देख रहे हैं आजकल हमारे समाज में किस किस किस्म की बुराइयां या मुख्तलिफ़ किस्म की बुराइयां फैली हुई हैं, तो इन बुराइयों का हमें कला कमा करना है, इन बुराइयों का हमें ख़ात्मा करना है। और ये तभी मुमकिन हो सकेगा जब हम अपनी सलाहियतों को दूसरों के लिए काम में लाएं, जब हम अपने हुनर को दूसरों के लिए, जो हम कह सकते हैं, दूसरों के लिए काम में लाएं, जब हम अपनी, जो हम कह सकते हैं, वसाइल को दूसरों के लिए काम में लाएं, जब हम अपने ज़री मशवरों से लोगों को नवाजें, जब हम अपने समाज को पूरे पूरे तरह से बचाने की कोशिश करें, जब हम अपने समाज को इन, जो हम कह सकते हैं, इन बुरे रसूम व रिवाज या बुरे जो आज मुख्तलिफ, जो हम कह सकते हैं, इन समाज में मुख्तलिफ मुख्तलिफ़ गंदे गंदे काम या बुरे काम होते रहें, इनको रोकने की कोशिश करें। तो यही सबक हमें इस लेसन में मिल रहा है। तो बच्चों, हम आज इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। का अगले लेक्चर तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।